डाउनलोड करें अमरुजलाय और पाएं खबरें लगातार हमारा देश ये कैसा देश है जहां कुत्ते, बिल्ली या दूसरे जानवर पालना बेहदाम है लोग खुद की मर्जी से पालतू जानवर घर में रख सकते हैं कहीं कहीं तो सफेद चूहों को भी लोग घर में पालते दिखाई दे जाएंगे और काले चूहे तो जैसे घर, ओफिस, गोदाम और कहीं भी दिखाई दे ही जाते हैं लेकिन एक ऐसा देश जहां पर चूहा पालना किसी टेड़ी खीर से कम नहीं एक ऐसा देश जहां चूहे पालने के लिए सरकार से इजाज़त लेनी पड़ती है जिहां आपको सुनकर हैरानी हो रही होगी लेकिन ये सच है ये देश है विकसित देशों में शुमार कनाडा उततरी अमेरिका में स्थित कनाडा क्षित्रफल के लिहास से दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है दरसले कनाडा में अगर किसी को चूहँआ पालना हो तो इसके लिए उसे सरकार से परमीशन लेनी पड़ती है दरसले इसके पीछे वज़े है, कनाड़ा में जिंदा चूहे को बेचा नहीं जा सकता है और ना ही उसे मार सकते हैं यहा पर जिंदा चूहों को बेचना या मारना गयर कानूनी काम कहा गया है कनाडा से जुड़े इस खास पहलू के अलावा और भी कई सारी रोचक चीज़े जुड़ी हुई हैं जिनमें कनाडा को जीलो का देश भी कहा जाता है दरसलि यहां का पानी मिनरल वाटर से भी जादा अवसाफ है और इसकी वज़ा यहां की जीले ही हैं यही नहीं कनाडा को लेकर ये भी बात बेहद प्रचलित है कि इस देश के कुछ इलागों में गुरुत्वा कर्शन यानि ग्रेविटेशनल फोर्स बेहद ही कम है जिसकी वज़े से वहां पर लोगों को हावा में उड़ता हुआ सा महसूस होता है